तो आज किछे वीडिएो ने एस वीडियो में हम देखने वाले हैं वहीं जो हम यहाँ पर cover कर रहे थे human anatomy and physiology defarm first year में तो उसमें देखे हमने लास्ट वीडियो में cover करा था scope of anatomy and physiology जो की part और या कहीं तो पहली वीडिवीडियो थी देखे आगे जो आप यहाँ पर chapters देखने वाले हैं कुछ यहाँ पर medical terms आपको मिलेंगी, तो medical terms आपको तब ही समझाएंगी जब पहले आप उनके वारे में समझ लोगे कि किसका मतलब क्या होता है, तो वही आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं, तो करते हैं वीडियो को start और उससे बेले कि मेरा नाम है सहरुदिन खान और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल फार्मेशी वाला, तो यहाँ पर देखे बात करते हैं कुछ various terminologies की, तो यहाँ पर लिखा है definition of various terminologies, मतलब यहाँ पर कही तरह की term यूज की आती हैं जो कि अलग अलग ग्रूप में यहाँ पर divided हैं सबसे पहले हैं पर directional term मतलब कुछ ऐसी term होंगी जो कि direction के लिए यूज होंगी, जैसे हम यूज करते हैं जैसे कि सीधे हाथ के लिए यानिकि right, left, up, down यह हम term यूज करते हैं किसी को indicate करने के लिए या किसी की दिसा बताने के लिए तो ऐसे ही अगर आप यहाँ पर पर रहें तो ही दिसा बताने के लिए कुछ अलग term होंगी, तो यह हम देखेंगे, second planes of body, body में कई planes मतलब कि एक imagine करके planes बनाए हैं, मतलब कौन सा पार्ट किस plane के अंदर आता है, तो वो भी हम यहाँ पर देखेंगे, तो देखते हैं हैं कि सबसे पहला आपकर directional term, directional term जैसे लिखाए है कि these terms are used to describe the direction of any body part, अगर आपने किस भी बोड़ी पार्ट की direction बताने हैं, मतलब दिसा बताने हैं कि वो किस तरफ हैं, तो उसके लिए कौन-कौन सी term यूज होंगी, यहाँ पर left, right, up, down, ऐसे term यूज नहीं होंगी, कुछ medical term यूज होती हैं, तो यह हमारी directional term कही जाएंगी, जिसके सबसे पहले है superior, superior का क्या मतलब होता है, यहाँ पर यानि कि जो सबसे उपर हो, superior आपने सुना होगा ना, जैसे कि कई बार management में भी या कोई office वगेरा में कि वह वो superior है, तो उसका मतलब है, यानि कि सिर की तरफ या वलतो ऊपर की तरफ, उसको नहीं हम यहाँ पर cranial भी कहते हैं, तो यहाँ पर लेका है towards the head, और upper part of body, मतलब सिर की हो, अगर मैं आपको यहाँ पर image दिखाऊं directly, जैसे कि आप यहाँ पर focus करोगे, यह आप यहाँ पर image देख रहे हो, तो यहाँ पर यह superior आपको नदर आ रहा है, मतलब superior indicate कर रहा है, सिर की तरफ, अगर मैं आप से कहूं कि आपका brain कहा है, तो आप HEP में लिखोगे, it is superior to the head, यह head की तरफ है, उसके ऊपर की तरफ है, समझ रहो, तो इस तरीके से आप यह नहीं बोलोगे, यह head के ऊपर है, ऐसे नहीं लिखोगे, it is superior to the head, यह आपके head से ऊपर है, इस तरीके से, समझ रहो, ऐसे यहाँ पर आप दूसरी टर्म देखोगे, वह है आपकी inferior, inferior को हमें आप कोडल भी बोलते हैं, जो जस्त इसके अपोलिट है, यहाँ लेका है, towards the lower part of body, मतलब नीचे की ओर, अगर आपने यह दिसा बतानी है, कि कोई part आपका नीचे की ओर है, जैसे आपको जो टखना है, यह जो घुटना है, नीचे की तरफ है, तो आप यहाँ पर कैसे indicate करोगे, कि it is inferior to the leg, यह कहें हैं तो inferior to the stomach, यह बोलता है, यह थाई के वो नीचे है, यह थाई के वो नीचे है, जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर inferior term यूज हो रही है, मतलब superior उपर की तरफ, inferior नीचे की तरफ, अगर हम normal वहासा में यह जो बोलते हैं, उपर को up बोलते ह हैं, लेकिन यहाँ पर जो medical term है, यहाँ पर यह चीज हो रही है, यहाँ पर उपर को अगर आपने इंडिकेट करना है, तो superior बोलना होगा, नीचे को किसी चीज को इंडिकेट करना है, दिसा देखानी है, यह दिसा आपने बतानी है, तो inferior word use करता होगा, समझ रहो, इस तरीक पर इसमें जाकर करके जोइन हो सकते हैं, फार्मेसी वाला आपको डाउलोड करके, आप सिंप्ली सर्च करना प्लेश टोट पर फार्मेसी वाला और वहाँ पर आपको डीफार्म के एक सेक्सिन मिलेगा, और उसमें एक हमारे न्यू बैच चल रहा है, फार्मा साथ ही कर गे कहते हैं, लिखा है towards the front of body, मतलब सामने की ओर, जैसे कि हमारे जो चहरा होता है, वो anterior होता है, यान कि सामने की ओर होता है, हमारे जो आखे हैं, वो सामने की तरफ होती है, तो आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो यह हिस्सा है, देखो इसको डिवाइड कर दिया है, अब इसको हम left या right नहीं बोलेंगे, अगर यह सामने की तरफ है, पिछे की तरफ है, जो कि दिशा को बता रही है, ऊपर को बताने के लिए superior, नीचे को बताने के लिए inferior, और सामने के लिए अगर indicate कर रहे हो कि भाई, आपके वो चीज़ सामने है, मतलब आप मेरे सामने खड़े और आप मेरे पीछे खाड़े हैं मतलब पोस्टेट रडसको इसको पोष्टेटिर वॉलिइ फीर्व हैं और यहां पर यह पर वही है तेb जो इक बीच में है तो उसके अब पीड़ेल थर्म हैं और बहुत तो आप एप लिख एक क्लोटanno मीडलाइन of body जैसके सब्सक्राइब जो भी चीज होगी ना उसको हम मीडियल बोलेंगे कि भाई वो उसके मीडियल है समझ रहो एंड तो यहां पर मैंने वही इमेज में दिखा रखा है जैसे आप इसवाली इमेज को देखोगे जिसके यह वाला जो हिस्सा है यह हमारा मिड लाइन कहा जाएगा अब देखो यहां पर टर्म है मीडियल यह है इसका जैसे हमारी रिब्स ना है जो पसली है वह मीडियल है वह हमारी बोडी के बीच की उसको हम लगे लेटेरल और इसके जो अगर मिडिलाइन की खिलोगे तो उसको वह बोर्धा आए इसको इसको में डील ऑलएंगे अगर यहां पे दूसरी तरह बाप देखो गेशते हों यह जो आप देखोगे तो यह जो है दूर है फार है में मिडलाइब ऐसको इसको भी में तो उसको प्रोक्जिमल वो लेंगे जैसे यहां पर दिखा रहा है यह जो थाई है इस वाले पार्ट के लेकिन आपकर नीचे वाला जो पैर है या वो ले इसके जो अंगुठा बगरा है तो यह इसके डिस्टल है, तो डिस्टल इसके अपोजेट है, डिस्टल का मतलब होता है, फार फ्रॉम ढार्ट राक्रटि केहने का मतलब है, हापनें दो दो जोड़े बने पड़ें, पेयर हैं, जैसे कि एक यहाँ पे था superior तो just ultra था inferior एक था anterior सामने के लिए एक था posterior पीछे के लिए एक था medial बीच के लिए एक था lateral दूर के लिए एक था proximal जो करीब होता है central part के उसके लिए एक था distal जो दूर होता है central parts तो इस तरीक से जो सारी तर्म है वो डारेक्शनल टर्म है अगर आपने डारेक्शन देनी यह तो इन टर्म का यूस होगा अगर आगए स्लेवस पड़ोगे तो यह सारी तर्म अपको पढ़ने को मिलेंगी तो आपने समझ जाना है अगर कहीं लाइटेरल लिखा है उसका यहाँ और निचे की तरफ है तो इस तरीके से यहाँ पर आपने समझना है आप देखो यहाँ पर चाहिशा तरफ किया आपने याद रख मुझा अब इसको इसके सारी जहाँ पाइन वहाँ प्लेंस ऑफ बड़ी मतलब जो हमारी वॉड़ी है उसको हमने यह कहें तो इमेजन क करके अलग अलग ना प्लेन में डवाइड कर दिया है अब हमको यह समझना कि कौन सा प्लेन क्या होता है और वो कैसे डवाइड करता है वोडी को लिखना ही देखे प्लेंस अब दा बोडी आर इमेजिनरी लाइन यह मतलब यह एक्शुली में होती नहीं है जैसे करके अगर बोडी को कोई डिवाइड करता है तो इस टाइप का प्लेन होता है तो यहां पर ना तीम टाइप के प्लेन है सेजिटल प्लेन और दूसरा है आप देके फ्रेंटल यह कहें अगर मैं आपको इमेज देखा हो ना उससे आपको डारेक्ट क्लियर हो जाएगा जिसके पहला है यह सेजिटल प्लेन जो कि आपको यह वाला पार्ट आपको देख रहा है तो यह हमारी बोडी को लेफ्ट और राइट दो अलग अलग हाफ दो पार्ट मिडवाइड करता है उसको हम यह पर सेजिटल प्लेन कहते हैं समझ जा रहा है इमेज से ही दूसरा हमारे पर कोरोनल प्लेन यह विलू कलेर में जो आपको देख रहा है कोरोनल प्लेन है जो हमारी बोडी को फ्रेंट और बैक दो पार्ट मिडवाइड करता है वो कोरोनल प्लेन है एक हमारे ट्र और इनफेरियर दो पार्ट में डवाइड करता है उसको हम यहां पर ट्रांसवर्स प्लेन कहते हैं बस यहीं इनकी डैफनिशन है जो यहां पर मैंने सिंपल तरी कैसे लिख रखी है जैसा पहला पड़ोगे जो साजिटल था वो लेफ्ट और राइट में डवाइड करता था लख सब्का पर कहते हैं फ्रेंट को नर्च बरेंट जो आपको दिख रहा है बेलू कलर वाल इसे रहेखे सप्टा है बीखानिक्रेयर चौर भाइट करता है यह हमारे transverse या horizontal plane तो इन planes की भी कुछ term use होंगी जब आप आगे पड़ोगे अगर किसी particular organ को बताया जाएगा तो वहाँ पर बताया जाएगा कि उसको इस तरीके से divide किया है या ऐसे उसको divide किया है तो यह चीज़ आपने दिहान रखनी है ठीक है अब इसका वादी कि third जो इंदर कोई organ रहता है और जो इन cavities की वज़ा से protected रहता है बचा हुआ रहता है तो यहां पर कैई सारी है जैसे आप image देखोगे ना आप उनको समझ जाओगे पहला है पर cranial cavity दूसरा है यहां पर spinal यह कहीं तो वर्टीवरल cavity तीसरे हैं पर thoracic cavity and दो और हैं पर abdominal cavity and pelvic cavity अब जैसे आप image देखोगे ना यह जो हिस्सा है ब्रेंड वाला ब्रेंड के यहां पर भी एक खाली जागे होती है जिसके अंदर पूरा हमारा इसकल वाली बोल सकते हैं कि जिसमें प्रेंड आता है तो उस cavity को जिसमें हमारा पूरा ब्रेंड आता है उसको हम cranial cavity समझें सेकन यहां पर आप देखें इसी से हमारे spinal cord जोड़ा है यह spinal cord जो की dorsal body cavity बोल देते हैं पूरी को ठीक है पर आपने इसको अलग अलग दिहान रखना है सबसे पहला हमारा cranial दूसरा हमारा vertebral यहां पर तीसर देखोगे जहां पर हमारा heart और लंग्स वगर आते हैं कि फेपड़े और हमारा दिल जो आता है वो आता है थोड़ा सी cavity में उसको हम बोलते हैं थोड़ा से जहां पर नीचे आप देखोगे यह रैड क्लर में यह abdominal cavity यहां पर हमारा stomach liver और हमारी intestine वगर आती है हमारा stomach यानिकी हमारा पेट और लिवर वगर इसके अंदर आते हैं नीचे जो ग्रीन कलर में दिख रहा है यह हमारी bladder हुआ हमारे reproductive organ हुए rectum बगएर तो यहां पर आते हैं समझ के बस यही चीज़ आपने लेखनी है कि कौन से cavity में क्या चीज़ आती है जैसे cranial cavity सबसे पहले हमने समझा ज्योंकि brain इसके अंदर आता है लिखा कि it located within skull यह जो खोखली होती है हमारे सर के उसके उसमें इसे प्रजाइंट रहती है इसके अंदर brain रहता है समझ के यह हमारी cranial cranial cavity okay अब second आह पर हमारी spinal yatevral cavity it contains the spinal cord इसके अंदर हमारा spinal cord आता है यह वाला जो पूरा जो है यह हमारा spinal cord आता है थार्ड है हमारा thoracic cavity लिखा है it contains the heart and lungs यानि कि chest area होता है यह हमारा इसमें पूरा heart and lungs बगरा इसी cavity के अंदर आते हैं next हमारी abdominal cavity it contains the stomach, intestine, liver and kidney यानि कि यह जो आपको red color में दिख रहा है इसमें हमारा पेट हुआ हमारा liver यानि कि यकर and हमारे kidney बगरा और इसकलाब हमारी intestine यानि की आथ भी इसी के अंदर आती है तो यह हमारी abdominal cavity है last में हमारे हमारे यह greenish color में pelvis cavity तो यहाँ पे जो हमारा bladder आता है reproductive organ आते हैं जो male female में अलग अलग होते हैं लास्ट में हमारा rectum भी इसी के अंदर आता है तो इस तरीके से ने यह हमारी सारी terms थी जो कि हमने तीनो टैप्स की term यहाँ पर हमने cover करी है जैसे यह वाले topic हमारे complete हो जाता है definition of various terminologies तो यही तास्क की वीडियो में फिर मिलते हैं किसी next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई thank you have a nice day